ये अयोध्य में राम जन्म भूमी कैंपस है जिसके आठ एकड में राम मंदिर का परकोटा है इसी के भीधर करीब तीन एकड में मुख्य मंदिर बन रहा है ये है नागर शैली में बना श्री राम लला मंदिर इसके शिखर की उचाई 161 फीट है मंदिर तीन मंजिला है और मंजिल की उचाई 20 फीट है जिस चबूतरे पर मुख्य मंदिर बन रहा है उसकी लंबाई 380 फीट और चौड़ाई 250 फीट है ये मंदिर का परकोटा है इसमें 6 मंदिर और भी है गनेश, सूरित, शिव, भगवती, पनुमान और अनपूर्णा परकोटिस से होती हुए मुख्य मंदिर परिसर में प्रविश के चार रास्ते हैं आएए हम मंदिर परिसर में चलते हैं ये मंदिर का मुख्य द्वार है हम पूर्व दिशा से प्रविश कर रहे हैं बोलिए जैसियाराम और घंटा बजाएए सामने श्री राम लला का मुख्य मंदिर दिख रहा है इससे पहले पूरे मंदिर परिसर को देख लेते हैं ये परकोटे का गलियारा है 732 मिटर लंबा और 4 मिटर चौड़ा ये राम लला का परिक्रमा पत भी है अब मुख्य मंदिर में चलते हैं हम मंदिर पहुच चुके हैं सिहिंद्वार पर यहां से सीधा देखिए आपको गर्ब ग्रिर के बाहर की जलक दिख रही होगी इस मंदिर के सभिस्थंब और आकरतियां राजस्थान से लाए गुलाबी पत्थर के बने हैं भगवान का स्मरन करते हुए घंटा बजाहिए अब आगे बढ़ते हैं सीध्वार से आगे पांच मंदप हैं सबसे पहले द्रत्य मंदप ये भजन कीर्दन के लिए बनाया गया है इसके आगे रंग मंदप से हुतिर्वे आप गुल मंदप में पहुचेंगे गुल मंदप की बाई और कीर्दन मंदप बनाया गया है गूर मन्डप से दाई और देखिए ये प्रातना मन्डप है आप गूर मन्डप तक ही जा सकते हैं सामने गर्वग्रह दिख रहा है लीजे गर्वग्रह के कपाट खुल गए साक्षात राम लला विराजमान है दर्शन कीजिए श्री राम लला को पुषपार पित किजिए प्रसाद चलाईए और अब श्री राम जोधी चलाईए श्री राम जंड़ कीजिए श्री राम जंड़ कुपादू बज मन घर्ण भववय दारुन नवकंज योचन कंज मुक कर कंजपद कंजारु नवकंज रोचन कंज मुक कर कंजपद' कंजारुन कर दो